ग्राम अगर रिएक्ट होता है तो वाटर का कितना ऐड करना पड़ेगा। अगर मैं इसमें हंड्रेड ऐड कर, देखो percentage level. Hello guys, welcome to Horizon Academy, myself Umesh Yadav. तो देखो हम यहाँ पे क्वेश्चंस कर रहे थे। लास्ट क्लास में मैंने आपको हाइड्रोजन परऑक्साइड सॉल्यूशन के वॉल्यूम स्ट्रेंथ यानी परसेंटेज स्ट्रेंथ के ऊपर मैंने क्वेश्चंस कराए थे। अब हम करेंगे percentage labelling of oleum के ऊपर क्वेश्चंस और फिर उसके बाद हार्डनेस ऑफ वाटर के ऊपर क्वेश्चंस करेंगे। पर आज ही क्लास में हम सिर्फ डिस्कस करेंगे percentage labelling of oleum के क्वेश्चन हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। तो एक बार फिर से देख लो percentage labelling of oleum का मतलब क्या होता है। मैंने क्या बताया था आपको, percentage labelling of oleum, percentage labelling of oleum, percentage labelling of oleum क्या बताया था। इसका मतलब क्या होता है भाई? देखो oleum सैंपल आपको मिलेगा, उसमें आपको एक परसेंटेज लेबलिंग दे रखी होगी। इसका मतलब क्या होता है, the total mass of the the total mass of the total mass of H two S O four present in present in hundred gram of present in hundred gram of hundred gram of oleum sample oleum sample after dilution after dilution. ठीक है, तो oleum के अंदर परसेंटेज लेबलिंग का मतलब क्या होता है, आपको एक oleum सैंपल मिलेगा और उसका आपको परसेंटेज लेबलिंग दे रखा होगा। तो उसका क्या मतलब होता है, हंड्रेड ग्राम oleum सैंपल के अंदर H two S O four का जितना भी टोटल अमाउंट प्रेजेंट होता है आफ्टर डाइल्यूशन, उसी को हम क्या बोलते हैं, percentage labelling of oleum कहते हैं। अब देखो आपका यहाँ पे जो oleum सैंपल है, इस oleum सैंपल के हंड्रेड ग्राम में, ठीक है, इस oleum सैंपल के अंदर हंड्रेड ग्राम में आपको H two S O four का टोटल मास देखना है। टोटल मास मतलब टोटल अमाउंट देखना है आफ्टर डाइल्यूशन। अब इसमें आपका H two S O four का जो अमाउंट होगा oleum में पहले से प्रेजेंट होता है, क्योंकि oleum में H two S O four and S O three दोनों होता है। तो पहले H two S O four कितना था प्लस डाइल्यूशन के बाद, क्योंकि जैसे ही आप oleum सैंपल का डाइल्यूशन करोगे तो उसमें जो एस ओ थ्री प्रेजेंट होता है वो वाटर के साथ रिएक्ट करता है और फिर से आपको एच टू मतलब फिर से वो आपका H two S O four बना देता है। बात समझ रहे हो? तो फिर आपको देखना है कि hundred gram of oleum sample के अंदर H two S O four का टोटल अमाउंट कितना प्रेजेंट है। तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, is equal to mass of H two S O four, mass of H two S O four present initially, पहले कितना था, प्रेजेंट इनिशियली plus dilution के बाद कितना H two S O four मिला, mass of H two S O four, mass of H two S O four produced produced on dilution, produced on dilution. ठीक है, oleum सैंपल में H two S O four पहले से भी प्रेजेंट था, तो कितना प्रेजेंट था वो प्लस डाइल्यूशन जब आपने करा oleum सैंपल का, जब आपने डाइल्यूशन किया तो जो उसमें आपका S O three gas present था वो वाटर के साथ रिएक्ट करता है और फिर से आपको H two S O four मिल जाता है। तो डाइल्यूशन करने के बाद आपको H two S O four कितना मिला, अगर आप इन दोनों को ऐड करोगे तो उस हंड्रेड ग्राम oleum सैंपल में जो H two S O four का टोटल अमाउंट होता है, टोटल मास होता है, वही क्या होता है आपका oleum सैंपल का परसेंटेज लेबलिंग होता है। वही क्या होता है, परसेंटेज लेबलिंग होता है। जैसे सपोज करो आपका ये एक्स परसेंटेज दे रखा है, कितना दे रखा है, एक्स परसेंटेज है। इसका मतलब क्या होगा, when hundred gram of when hundred gram of oleum sample when hundred gram of oleum sample is diluted is diluted with कितने ग्राम ऑफ वाटर के साथ डाइल्यूशन करते हो आप, x minus में हंड्रेड ग्राम, x minus में हंड्रेड ग्राम। और मैंने आपको बताया था कि ये x क्या होना चाहिए आपका, ग्रेटर देन हंड्रेड होना चाहिए। ये x क्या होना चाहिए, greater than hundred, but less than क्या होना चाहिए, one twenty two point five percent, इससे आपका छोटा होना चाहिए। हंड्रेड से बड़ा होना चाहिए लेकिन एक सौ बाईस पॉइंट पाँच से छोटा होना चाहिए। ठीक है, वो सब पहले बता चुका हूँ। When hundred gram of oleum sample is diluted with X minus में hundred gram of water, hundred gram of water will produce will produce कितने gram of H two S O four, जो भी इसकी परसेंटेज लेबलिंग दे रखी है उतना ही आपको H two S O four मिलता है डाइल्यूशन के बाद। ठीक है, बात समझ रहे हो? तो produce will produce X gram of X gram of H two S O four. अब ये जो H two S O four का जो ये एक्स ग्राम टोटल अमाउंट है, इसमें आपका H two S O four oleum में पहले कितना प्रेजेंट था प्लस डाइल्यूशन के बाद कितना मिला, वो दोनों है इसमें। ठीक है, दोनों को टोटल करोगे तब जाके ये आता है, समझ रहे हो? तो ये आपका oleum सैंपल का परसेंटेज लेबलिंग का मतलब होता है। ठीक है, अब देखो इधर, अब इधर देखो जरा, oleum सैंपल है आपका, oleum सैंपल, oleum सैंपल, इसमें आपका H two S O four plus sulphur trioxide दोनों ही होता है। ठीक है ना, जैसे ही आप डाइल्यूशन करोगे, डाइल्यूशन का मतलब addition of water, water add कर रहे हो आप, तो जैसे ही आप डाइल्यूशन करोगे तो ये किसमें कन्वर्ट होता है, एस ओ मतलब H two S O four sulphuric acid में कन्वर्ट होता है। तो oleum सैंपल में H two S O four पहले भी प्रेजेंट है, डाइल्यूशन करने के बाद फिर से आपको H two S O four मिल गया। तो आप चेक करो कि पहले कितना प्रेजेंट था और डाइल्यूशन के बाद कितना मिला, दोनों को टोटल करोगे तो वही percentage labelling of oleum होता है। तो आप ऐसे निकाल सकते हो, सल्फर ट्राइऑक्साइड प्लस में water gives to sulphuric acid, Gives to sulphuric acid. यहाँ पे इसका अस्सी ग्राम रिएक्ट होता है तो वाटर का अट्ठारह ग्राम रिएक्ट होता है और इसका अट्ठानवे ग्राम बनता है, ठीक है। चाहो तो आप law of conservation of mass भी लगा सकते हो, तो किसी भी तरीके से कर सकते हो। और इसी में मैंने आपको percentage free of S O three भी बताया था। Percentage free of S O three कैसे निकालते हैं? अगर आपको percentage free of S O three निकालना हो, फ्री ऑफ S O three निकालना हो तो क्या बताया था, अस्सी अपॉन में अठारह इंटू एक्स माइनस में हंड्रेड। तो ये आपको पता बता देगा कि भाई उस हंड्रेड ग्राम oleum सैंपल के अंदर आपका एस ओ थ्री कितना प्रेजेंट है, ठीक है। तो इस तरीके से आप निकालते हो। अब यहाँ पे देखो आपको इस oleum सैंपल का परसेंटेज लेबलिंग दे रखा है, परसेंटेज लेबलिंग दे रखा है, कितना दे रखा है, एक सौ अट्ठारह परसेंट दे रखा है, एक सौ अट्ठारह परसेंट। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि हंड्रेड ग्राम oleum सैंपल के अंदर आप अट्ठारह ग्राम ऑफ वाटर ऐड कर रहे हो, अट्ठारह ग्राम ऑफ वाटर क्या कर रहे हो, ऐड कर रहे हो, ठीक है। तो अब बताओ कि percentage free of S O three क्या होगा, कोई दिक्कत नहीं है, कर लो, यहीं से आ जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, अस्सी अपॉन में अठारह, ठीक है, एक्स माइनस में हंड्रेड, मतलब कितना आ गया, ये आपका एक्स है, एक सौ अट्ठारह परसेंट है, एक्स है, ठीक है। तो एक्स मतलब एक सौ अट्ठारह माइनस में हंड्रेड कितना आ गया, अठारह आ गया। तो अठारह से अठारह कैंसिल करोगे तो ये कितना आ जाएगा, अस्सी ग्राम आ जाएगा। आप समझ रहे हो? तो percentage free of S O three कितना हो जाएगा, हंड्रेड ग्राम में आपका एस ओ थ्री कितना प्रेजेंट है, अस्सी ग्राम प्रेजेंट है। तो परसेंटेज फ्री निकाल सकते हो। तो अस्सी अपॉन में हंड्रेड इंटू हंड्रेड, क्योंकि हंड्रेड ग्राम में ही प्रेजेंट है तो हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल हो जाएगा, तो ये क्या आ जाएगा आपका अस्सी परसेंट आ जाएगा। आप समझ रहे हो? तो इस oleum सैंपल जिसकी लेबलिंग दे रखी है एक सौ अठारह परसेंट, उसमें आपका एस ओ थ्री का परसेंटेज फ्री कितना है, अस्सी परसेंट आपका परसेंटेज फ्री है, ठीक है ना। अस्सी परसेंट क्या आपका परसेंटेज फ्री दे रखा है। कोई दिक्कत है? इसे नोट करो, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम। कर लिया सबने? चलो अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखो। अगले क्वेश्चन में क्या कहता है, अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है ये, which of the following percentage strength is not possible for a sample of oleum। अब देख लो यहाँ पे कौन सा पॉसिबल नहीं होगा। मैंने आपको बताया था कि oleum सैंपल के लिए जो मैक्सिमम लेवलिंग होती है, मैक्सिमम लेवलिंग, मैक्सिमम लेवलिंग क्या है इसकी, maximum maximum limiting labelling, limiting labelling, maximum limiting labelling है, वो कितना है मेरा, वो है एक सौ बाईस पॉइंट पाँच, इतना है। इतनी मैक्सिमम आप इसकी परसेंटेज लेबलिंग ले सकते हो। और मैंने इसमें आपको बताया भी था। अब देखो जब आपका percentage labelling of percentage labelling of oleum दे रखा होगा, oleum सैंपल के लिए आपको परसेंटेज लेबलिंग दे रखा है एक सौ बाईस पॉइंट पाँच परसेंट, यही मैक्सिमम है oleum सैंपल।
तो इसमें पता कर लो कि कितना एस ओ थ्री आपका प्रेजेंट होगा। तो free of S O three निकाल लो, percentage free of S O three, percentage free of S O three निकाल लो आप जरा, आप इसे कैलकुलेट करो क्या आएगा, अस्सी अपॉन में अट्ठारह इंटू एक्स माइनस में हंड्रेड, ये रहा एक्स एक सौ बाईस पॉइंट पाँच माइनस हंड्रेड, तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव हो जाएगा। जब आप इसे सॉल्व करोगे तो ये कितना आ जाएगा, हंड्रेड ग्राम आ जाएगा। अब हंड्रेड ग्राम oleum सैंपल में आपका एस ओ थ्री अकेला कितना आ गया, एस ओ थ्री अकेला कितना आ गया, हंड्रेड ग्राम आ गया। जबकि oleum में तो आपका H two S O four and S O three दोनों ही होता है। इसका मतलब है कि इस वाले परसेंटेज लेबलिंग में आपका H two S O four क्या हो जाएगा, जीरो ग्राम हो जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है, ठीक है ना। तो आपका oleum सैंपल के लिए जो मैक्सिमम जो मैक्सिमम लेबलिंग होती है, परसेंटेज लेबलिंग होती है, वो क्या होती है, one twenty two point five percentage होता है, ठीक है। यही मैक्सिमम है, इससे छोटा होना चाहिए। जैसे इससे ऊपर जाओगे, ठीक है ना, गलत आएगा आपका, वो नहीं पॉसिबल ही नहीं है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन ट्वेंटी सेवन परसेंट हो जाएगा। ये आपका ज़्यादा है ना, one twenty two point five percent से ज़्यादा है, तो ये पॉसिबल नहीं है, ये वाली परसेंटेज लेवलिंग पॉसिबल ही नहीं है। परसेंटेज लेवलिंग या तो हंड्रेड से बड़ी होनी चाहिए, हंड्रेड से ज़्यादा होनी चाहिए, लेकिन one twenty two point five percent से कम होनी चाहिए, समझ गए, ठीक है। नोट करो इसे, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। कर लिया सबने? अगला क्वेश्चन देखो जरा, अगला क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन क्या है, in two hundred gram of a sample of oleum labelled as a एक सौ नौ परसेंट दे रखी है इसकी परसेंटेज लेबलिंग है, ठीक है। तो एक सौ नौ परसेंट एक सौ नौ परसेंट ऑफ oleum सैंपल दे रखा है, oleum सैंपल, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, hundred gram of oleum sample, hundred gram of oleum sample, oleum sample dissolved with या with when dissolved with when dissolved with x minus में हंड्रेड, तो कितना आ जाएगा, nine gram of water, when dissolved with nine gram of water. तो आपको H two S O four कितना मिलेगा, will produce will produce one zero nine एक सौ नौ gram of H two S O four. तो आपको H two S O four कितना मिलेगा, जितनी इसकी परसेंटेज लेबलिंग है, समझ रहे हो, ठीक है। चलो तो ये पता कर लेते हैं, ये पता कर लेते हैं कि भाई जब आपका oleum सैंपल का परसेंटेज लेबलिंग ये दे रखा होगा तो फिर आपका H two S O four कितना प्रेजेंट होगा और एस ओ थ्री कितना प्रेजेंट होगा। तो percentage free of S O three निकाल लेते हैं, percentage free of S O three, S O three कितना प्रेजेंट होगा, percentage free of S O three, तो कितना आ जाएगा, एट्टी अपॉन में अस्सी अपॉन में अठारह इंटू किसे करूंगा, nine gram, nine gram of water का डाइल्यूशन कर रहे हो तो ये काटोगे तो दो और ये कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। ठीक है, मतलब हंड्रेड ग्राम oleum सैंपल के अंदर आपका एस ओ थ्री कितना प्रेजेंट है, चालीस ग्राम प्रेजेंट है। ठीक है, hundred gram of oleum sample, hundred gram of oleum sample, oleum sample में आपका एस ओ थ्री कितना प्रेजेंट है, एस ओ थ्री कितना प्रेजेंट है, चालीस ग्राम आपका प्रेजेंट है। तो H two S O four कितना होगा, H two S O four कितना होगा, साठ ग्राम होगा। लेकिन यहाँ पे oleum सैंपल का आपको दो सौ ग्राम दे रखा है, कितना दे रखा है, दो सौ ग्राम। तो दो सौ ग्राम में निकालो कितना हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, कर लेते हैं। तो दो सौ gram of oleum sample, दो सौ gram of oleum sample, oleum sample के दो सौ ग्राम में कितना होगा, तो देखो सौ ग्राम में चालीस ग्राम है तो दो सौ ग्राम में कितना हो जाएगा, अस्सी ग्राम हो जाएगा। तो एस ओ थ्री कितना हो गया, अस्सी ग्राम। एंड सल्फ्यूरिक एसिड कितना हो जाएगा, सल्फ्यूरिक एसिड कितना हो जाएगा, साठ ग्राम आपका सौ ग्राम में है तो दो सौ ग्राम में कितना हो जाएगा, एक सौ बीस ग्राम हो जाएगा, डबल हो जाएगा। ठीक है, अब आगे देखो क्या कहता है, अब हम क्या कर रहे हैं, इसमें बारह ग्राम ऑफ वाटर ऐड कर रहे हैं, बारह ग्राम ऑफ वाटर ऐड कर रहे हैं। अब देखो मेरा oleum सैंपल के दो सौ ग्राम में मेरा एस ओ थ्री इतना प्रेजेंट है, जैसे ही मैं वाटर ऐड करूंगा, जैसे ही मैं वाटर क्या करूंगा उसमें ऐड करूंगा तो वो एस ओ थ्री के साथ रिएक्ट करेगा और क्या बनाएगा, H two S O four बनाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखो एस ओ थ्री वाटर के साथ रिएक्ट करता है और क्या बनाता है, H two S O four बनाता है। क्या बनाता है, H two S O four बनाता है। तो यहाँ पे देखो इसका जब अस्सी ग्राम रिएक्ट होता है तो वाटर का अट्ठारह ग्राम रिएक्ट होता है। मतलब अगर सैंपल के अंदर अस्सी ग्राम प्रेजेंट होगा और फिर उस अस्सी ग्राम को अस्सी ग्राम के साथ कंप्लीटली रिएक्ट करने के लिए मुझे अट्ठारह ग्राम ऑफ वाटर का डाइल्यूशन करना पड़ेगा। पर मैं डाइल्यूशन कितना कर रहा हूँ, बारह ग्राम का ही कर रहा हूँ। ठीक है भाई, इस दो सौ ग्राम oleum सैंपल के अंदर आपका एस ओ थ्री कितना प्रेजेंट है, अस्सी ग्राम प्रेजेंट है। अब अस्सी ग्राम एस ओ थ्री को कंज्यूम करना है, रिएक्ट करवाना है, तो आपको कितना डाइल्यूशन करना पड़ेगा, अट्ठारह ग्राम ऑफ वाटर का डाइल्यूशन करना पड़ेगा। जबकि डाइल्यूशन कितना हो रहा है, सिर्फ बारह ग्राम का ही डाइल्यूशन हो रहा है, मतलब छह ग्राम का यहाँ पे एक शॉर्टेज है, है ना। छह ग्राम डाइल्यूशन क्या है आपका, कम है। ठीक है, छह ग्राम आपको और डाइल्यूट करना पड़ेगा, छह ग्राम आपको और डाइल्यूट करना पड़ेगा। ठीक है, बात समझ रहे हो। अब यहाँ पर देखो इसको हम वैसे ही निकाल लेते हैं, छह ग्राम को हमें डाइल्यूशन और करना है। अब यहाँ पर देखो जरा, अब आपका oleum सैंपल का मास कितना है, दो सौ ग्राम है। जब आप उसमें डाइल्यूशन करोगे बारह ग्राम का तो मास ऑफ the solution कितना हो जाएगा, दो सौ प्लस में बारह, दो सौ बारह। ठीक है, मतलब अब आपका देखो दो सौ बारह दो सौ बारह gram of oleum sample, oleum sample के लिए मुझे छह ग्राम का छह ग्राम वाटर का डाइल्यूशन और करना है, ठीक है। तो एक ग्राम के लिए निकाल लो जरा, सिक्स अपॉन में दो सौ बारह। और आपको पता है जब भी आपको परसेंटेज लेवलिंग निकालना होता है, परसेंटेज लेवलिंग न्यू लेवलिंग निकालनी है ना, जब भी आपको परसेंटेज लेवलिंग निकालना होता है तो आप हंड्रेड ग्राम oleum सैंपल के निकालते हो, ठीक है। तो दो सौ बारह gram mass of the solution के लिए छह ग्राम ऑफ वाटर आपको और ऐड करना है, ठीक है। तो हंड्रेड ग्राम के लिए पता करो, तो सिक्स अपॉन में हंड्रेड ग्राम के लिए कितना हो जाएगा, हंड्रेड ग्राम के लिए आप ये निकालो जरा, तो हंड्रेड ग्राम के लिए जब करोगे तो ये कितना आ जाएगा, टू पॉइंट एट ग्राम, कितना आ जाएगा, टू पॉइंट एट ग्राम। मतलब आपको हंड्रेड ग्राम oleum सैंपल के अंदर, हंड्रेड ग्राम oleum सैंपल के अंदर वाटर कितना और ऐड करना पड़ेगा, two point eight gram add करना पड़ेगा। अब देखो परसेंटेज लेवलिंग आप इस तरीके से भी निकाल सकते हो, जैसे अगर आपको परसेंटेज लेवलिंग निकालना है तो आप क्या करोगे, देखो यहीं से आप इसका मतलब समझो जरा, एक बार एक बार इधर देखो जरा, यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे देखो जरा, यहाँ पे देखो एस ओ थ्री में हम वाटर मतलब वाटर डाइल्यूशन कर रहे हैं तो एस ओ थ्री वाटर के साथ रिएक्ट करता है, ठीक है, वाटर के साथ रिएक्ट करता है। अब यहाँ पे देखो जरा क्या कहता है कि हंड्रेड ग्राम oleum सैंपल का जब हम डाइल्यूट करते हैं एक्स माइनस में हंड्रेड ग्राम ऑफ वाटर के साथ, एक्स माइनस में, जैसे यहाँ पे लिखा था ना कि आपका क्या लिखा है, एक सौ अट्ठारह ग्राम लिखा हुआ है, कितना, एक सौ सॉरी एक सौ अट्ठारह परसेंट लिखा हुआ है। तो आप हंड्रेड ग्राम oleum सैंपल का अट्ठारह ग्राम के साथ डाइल्यूशन कर रहे हो, ठीक है, अट्ठारह ग्राम का डाइल्यूशन कर रहे हो, मतलब मास ऑफ वाटर कितना ऐड कर रहे हो, अट्ठारह। अब उस अट्ठारह में अगर मैं हंड्रेड ऐड कर दूं तो मुझे percentage labelling of oleum मिल जाता है, यही तो होता है, percentage labelling of oleum मिल जाए मुझे मुझे मिल जाएगा ना। आप इन दोनों को ऐड करो, हंड्रेड प्लस में एक्स माइनस में हंड्रेड, जब आप इसको दोनों को ऐड करोगे तो आपको एक्स ही तो मिलेगा, परसेंटेज labelling of oleum मिल जाएगा। तो परसेंटेज labelling of oleum एक इस तरीके से भी आप निकाल सकते हो, इस तरीके से भी आप निकाल सकते हो, बात समझ रहे हो। तो आपका कितना वाटर ऐड करना पड़ेगा, हंड्रेड ग्राम oleum सैंपल के लिए two point eight gram add करना पड़ेगा। अगर मैं इसमें हंड्रेड ऐड कर दूं तो मुझे क्या मिल जाएगा, percentage labelling of oleum मिल जाएगा। तो percentage labelling of oleum क्या हो जाएगा आपका, एक सौ दो पॉइंट आठ परसेंट, एक सौ दो पॉइंट आठ परसेंट आपका ये हो जाएगा, समझ रहे हो। तो आपका new labelling of the oleum sample कितना आ जाएगा, एक सौ दो पॉइंट आठ परसेंट है, ठीक है, एक सौ दो पॉइंट आठ परसेंट आ जाएगा। तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट है, समझ गए, नोट कर लो फटाफट। आप चाहो तो इसको एक अलग तरीके से भी कर सकते थे, आप यहाँ पे क्या कर सकते थे कि ये पता कर लेते पहले कि जैसे कि यहाँ पर क्या हो रहा है कि आपका एस ओ थ्री का अस्सी ग्राम अगर रिएक्ट होता है तो वाटर का कितना ग्राम रिएक्ट होता है, अट्ठारह ग्राम रिएक्ट होता है। लेकिन हम वाटर कितना ऐड कर रहे हैं, बारह ग्राम। तो बारह ग्राम जब ऐड करेंगे, बारह ग्राम का डाइल्यूशन करोगे तो वो एस ओ थ्री के कितने ग्राम के साथ रिएक्ट करेगा और कितना बच जाएगा। तो फिर आप वहां पे percentage free of S O three निकाल सकते हो, और percentage free of S O three निकल जाएगा तो फिर आप इस फॉर्मूले में रख के परसेंट ये वाला ये वाला जो फॉर्मूला भी लिखवाया था मैंने percentage free of S O three का, कहाँ पे लिखवाया था, ये रहा एटी अपॉन में एटीन इंटू एक्स माइनस में हंड्रेड है। तो यहाँ पे percentage free of S O three रख के आप एक्स की वैल्यू निकाल लेना। तो यहाँ से भी आप ऐसे कर सकते हो, ठीक है ना। तो इसमें थोड़ी कैलकुलेशन ज़्यादा होगी, इससे बढ़िया कि आप इसको इस तरीके से ही कर लो सॉल्व, समझ गए, ठीक है। नोट करो फटाफट, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन क्या है, sample of oleum is labelled as one twelve percent है, ठीक है। एक सौ बारह परसेंट आपको दे रखा है, एक सौ बारह percent of oleum sample, एक सौ बारह परसेंट ऑफ oleum सैंपल दे रखा है। क्या कहता है, in two hundred gram of this sample eighteen gram of water is added, मतलब इस सैंपल के दो सौ ग्राम में आप अठारह ग्राम ऑफ वाटर ऐड कर रहे हो, तो what will be the resulting solution contain, मतलब जो फाइनल सॉल्यूशन मिलेगा उसमें क्या बचेगा ये बताना आपको, ठीक है। क्या मिलेगा आपको वो देखना है। तो एक सौ बारह परसेंट oleum सैंपल दे रखा है, परसेंटेज लेबलिंग दे रखा है, ठीक है, इसका परसेंटेज लेबलिंग दे रखा है। तो पहले तो मुझे इसका इसी में बता देते कि भाई H two S O four S O three कितना होगा, तो percentage free of S O three यही निकाल लो आप, ठीक है। और ये निकलेगा किसमें, hundred gram of oleum sample में निकलेगा। किसमें निकलेगा, hundred gram of oleum sample में। तो hundred gram of oleum sample, hundred gram of oleum sample में ये चीजें निकलेंगी। तो percentage free of S O three निकाल लेते हैं, तो एस ओ थ्री कितना हो जाएगा, एटी अपॉन में एटीन इंटू कितना, ट्वेल्व है, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा सॉल्व करने पे, ये बताओ जरा कितना आ जाएगा सॉल्व करने पे, eighty into twelve divided by eighteen, तो ये कितना आ रहा है मेरा, fifty three point three gram आ रहा है। बात समझ रहे हो, कितना आ रहा है, fifty three point three gram आ रहा है। मतलब इस हंड्रेड ग्राम oleum सैंपल के अंदर एस ओ थ्री कितना है, fifty three point three gram है। तो बताओ H two S O four कितना होगा, H two S O four कितना होगा, तो हंड्रेड में से ये माइनस कर दो, हंड्रेड में से ये माइनस कर दो, तो ये कितना आ जाएगा, forty six forty six point six gram आ जाएगा। आप समझ रहे हो। तो oleum सैंपल के हंड्रेड ग्राम के अंदर आपका एस ओ थ्री कितना इतना, और आपका H two S O four कितना, forty six point six six gram है, ठीक है। लेकिन हमने यहाँ पे इस oleum सैंपल का दो सौ ग्राम ले रखा है, दो सौ ग्राम, तो दो सौ ग्राम में निकाल लो, तो two hundred gram of two hundred gram of oleum sample, two hundred gram of oleum sample, तो इसमें देखो जरा एस ओ थ्री क्या हो जाएगा, तो सौ ग्राम में इतना है तो दो सौ ग्राम में कितना हो जाएगा, डबल कर दो, तो इसका डबल करूंगा तो ये क्या आ जाएगा सिक्स पॉइंट सिक्स, ठीक है, और ये टेन, तो एक सौ छह पॉइंट छह मतलब one zero six point six gram S O three हो गया। और आपका H two S O four कितना हो जाएगा, H two S O four कितना हो जाएगा, इसका भी डबल कर देते हैं तो बारह, बारह और तेरह और ये आठ और नौ, तो ये हो जाएगा ninety three point two gram. दो सौ ग्राम oleum सैंपल में आपका एस ओ थ्री इतना है और H two S O four इतना है। अब इसमें आप अट्ठारह ग्राम वाटर ऐड कर रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है, कर देते हैं भाई। जैसे ही वाटर ऐड करेंगे तो एस ओ थ्री उसके साथ रिएक्ट कर जाएगा और क्या बनाएगा, H two S O four बनाएगा। अब इसके अस्सी ग्राम के लिए वाटर अट्ठारह ग्राम रिएक्ट होगा, मतलब अट्ठारह ग्राम वाटर जब ऐड करूंगा तो एस ओ थ्री का अस्सी ग्राम रिएक्ट हो जाएगा, मतलब अस्सी ग्राम को वो रिएक्ट कंज्यूम कर लेगा, ठीक है, और किस में कन्वर्ट कर देगा, H two S O four में कन्वर्ट कर देगा। अब ये देख लो कि वाटर के अट्ठारह ग्राम से H two S O four कितना बन रहा है, तो इसका अट्ठानवे ग्राम बनेगा, अट्ठानवे ग्राम। अब यहां पर देखो एस ओ थ्री कितना बच गया, अट्ठारह ग्राम। जैसे हम वाटर ऐड करते तो इसका अस्सी ग्राम रिएक्ट कर जाता, तो बच कितना गया, एक सौ छह पॉइंट छह माइनस में अस्सी, ठीक है, तो इसको माइनस करो, एक सौ छह पॉइंट छह माइनस में अस्सी, तो ये कितना आ गया आपका छब्बीस पॉइंट छह है, ये आपका एस ओ थ्री बच जाएगा, ठीक है ना, छब्बीस पॉइंट छह ग्राम ऑफ एस ओ थ्री, इतना आपका ये एस ओ थ्री बच गया। H two S O four कितना मिलेगा, देखो पहले कितना था, ninety three point two gram था, और यहाँ आप डाइल्यूशन करने पे H two S O four फिर से मिला आपको, अट्ठारह ग्राम का डाइल्यूशन कर रहे हो तो अट्ठानवे मिलेगा। अब इसको इसमें ऐड कर दो तो ninety three point two plus ninety eight है, तो टोटल कितना हो गया आपका H two S O four, ninety three point two, ये तो पहले था ही, डाइल्यूशन करने के बाद कितना मिला, अट्ठानवे ग्राम मिला, तो ऐड करने पे कितना आ गया, one ninety one point two gram of H two S O four, इतना आपको H two S O four मिल जाएगा। आप समझ रहे हो? तो देख लो भाई कौन सा ऑप्शन सही है, डी ऑप्शन करेक्ट है। एक सौ इक्यानवे पॉइंट तीन आपका H two S O four मिलेगा, छब्बीस पॉइंट छह आपका एस ओ थ्री मिल जाएगा, तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट है, ठीक है, नोट कर लो फटाफट। कोई दिक्कत किसी को इसमें? चलो आगे करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखो, अगले क्वेश्चन में क्या कहता है, four one zero nine percent labelled oleum if the number of moles of H two S O four and free S O three be P and Q. Number of moles कह रहा है पी एंड क्यू है, H two S O four के नंबर ऑफ मोल्स क्या है, H two S O four के नंबर ऑफ मोल्स क्या है P, and number of moles of S O three, number of moles of S O three कितने हैं, क्यू है। H two S O four के पी और एस ओ थ्री के कितने क्यू है। आपको ये वैल्यू निकालनी है, ये वैल्यू निकालनी है, कोई दिक्कत नहीं है। एक सौ नौ परसेंट दे रखा है ना, एक सौ नौ परसेंट ऑफ oleum सैंपल हमें दे रखा है, तो इसका मतलब आपको मालूम ही है क्या होता है, Hundred gram of oleum sample, hundred gram of oleum sample, hundred gram of oleum sample में देखो कि एस ओ थ्री कितना है और H two S O four कितना है। तो पहले तो एस ओ थ्री निकाल लेते हैं, तो एटी अपॉन में एटीन इंटू नाइन, तो कितना आ जाएगा, चालीस ग्राम आ जाएगा। कितना, चालीस ग्राम। तो एस ओ थ्री आपका इस hundred gram hundred gram of oleum sample, hundred gram of oleum sample, hundred gram oleum sample में कितना है, चालीस ग्राम है। तो H two S O four कितना होगा, सिक्सटी ग्राम हो जाएगा। कितना हो जाएगा, सिक्सटी ग्राम हो जाएगा। बात समझ रहे हो? ठीक है। अब क्या करो, आप इसके नंबर ऑफ मोल्स निकाल लो। ठीक है, क्या करोगे, इसके नंबर ऑफ मोल्स निकालोगे, तो नंबर ऑफ मोल्स निकाल लेते हैं भाई। जरा देखो जरा, number of moles of S O three, S O three क्या हो जाएगा, गिवन मास डिवाइडेड बाय इसका मोलर मास, फोर्टी अपॉन में एट्टी, कितना आ गया, आधा आ गया। H two S O four के नंबर ऑफ मोल्स निकालो जरा, H two S O four के नंबर ऑफ मोल्स, ये क्या हो जाएगा, सिक्सटी डिवाइडेड बाय इसका मोलर मास नाइन्टी, तो ये डिवाइड करने पे कितना आ जाएगा, ये तो जीरो पॉइंट फाइव हो गया, तो sixty divided by ninety eight है, तो ये कितना आ गया जी, ये भी जीरो पॉइंट सिक्स वन आ रहा है, जीरो पॉइंट सिक्स वन ये आ रहा है। ठीक है, तो H two S O four के नंबर ऑफ मोल्स है पी, ये आपका पी है और ये आपका क्यू है, ये आपका पी है और ये आपका क्यू है। रख दो यहाँ पर जरा इसे, पी की वैल्यू कितनी है, zero point six one minus में जीरो पॉइंट फाइव है, अपॉन में, अब दोनों को ऐड करना है, zero point six one plus में जीरो पॉइंट फाइव है, तो ऊपर तो लगभग वही आपका जीरो पॉइंट वन ही बचा, जीरो पॉइंट वन वन, ठीक है, अपॉन में ये क्या हो जाएगा आपका वन पॉइंट वन। ठीक है, इसे जरा सॉल्व करते हैं, तो zero point one one divided by one point one, तो ये कितना आ गया मेरा, जीरो पॉइंट वन आ गया, जीरो पॉइंट वन। अब देख लो जीरो पॉइंट वन कहाँ पे आएगा, वन डिवाइडेड बाई नाइन, देखो जरा वन डिवाइडेड बाई नाइन, ये जीरो पॉइंट वन आ जाएगा, तो ये वाला ऑप्शन सही है। ठीक है ना। ये वन बाई थ्री कितना होता है, ये तो जीरो पॉइंट थ्री होता है ना, ये तो जीरो पॉइंट थ्री हो जाएगा, वन बाई नाइन ही आएगा, तो आपका पहला ऑप्शन सही है। समझ गए, नोट करो, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन है, when two hundred gram of oleum sample labelled as एक सौ नौ percent is mixed with three hundred gram of another oleum sample, मतलब मिक्सिंग आ रहा है अब, ठीक है ना, और new labelling of resulting oleum sample निकालना है। तो देखो जरा, दो सौ gram of oleum sample, दो सौ gram of oleum sample plus, और इसकी लेबलिंग कितनी है, एक सौ नौ परसेंट है, एक सौ नौ परसेंट है, oleum sample और इसकी लेबलिंग दे रखी है कितनी, एक सौ नौ परसेंट दे रखी है, plus three hundred gram of three hundred gram of oleum sample. अब ये दूसरा oleum सैंपल है और इसकी परसेंटेज लेबलिंग क्या दे रखी है, एक सौ अठारह परसेंट दे रखी है, ठीक है। अब इन दोनों को मिक्स कर रहे हो तो बताओ जो रिजल्टिंग oleum सैंपल मिल रहा है उसकी परसेंटेज लेबलिंग क्या होगी, उसकी परसेंटेज लेबलिंग क्या होगी। कोई दिक्कत नहीं है, कर लेते हैं यहाँ पर। अब पहले तो ये बताओ कि एक सौ नौ परसेंट में एक सौ नौ परसेंट दे रखा है ना oleum सैंपल, तो हंड्रेड ग्राम oleum सैंपल में एस ओ थ्री कितना होगा, hundred gram of oleum sample, hundred gram of oleum sample में आपका एस ओ थ्री कितना आ जाएगा, एस ओ थ्री आपका चालीस ग्राम होगा, है ना, एक सौ नौ परसेंट दे रखा है। तो जब नाइन ग्राम ऑफ वाटर का डाइल्यूशन करोगे तो चालीस ग्राम एस ओ थ्री रिएक्ट होगा, तो चालीस ग्राम ही आपका प्रेजेंट होगा। एंड सल्फ्यूरिक एसिड है, एंड सल्फ्यूरिक एसिड कितना होगा, सिक्सटी ग्राम होगा। अब दो सौ ग्राम में पता करो, दो सौ ग्राम दे रखा है, दो सौ ग्राम में कितना हो जाएगा, एस ओ थ्री दो सौ ग्राम में अस्सी ग्राम हो जाएगा। And H two S O four कितना हो जाएगा, एक सौ बीस ग्राम हो जाएगा। तो ये तो इसका हो गया। इसी तरीके से इसका निकालते जरा, इसके hundred gram of oleum sample में पहले पता करो, hundred gram of oleum sample कितना हो जाएगा, एस ओ थ्री कितना होगा, यहाँ पे अट्ठारह ग्राम वाटर का डाइल्यूशन कर रहे हो, अट्ठारह ग्राम वाटर जो होता है वो एस ओ थ्री के अस्सी ग्राम के साथ रिएक्ट करता है, तो इसका मतलब है कि हंड्रेड ग्राम oleum सैंपल में आपका ये कितना होना चाहिए, अस्सी ग्राम होना चाहिए। And H two S O four and H two S O four कितना होगा, ट्वेंटी ग्राम होगा। अब तीन सौ ग्राम में पता करना है, तीन सौ ग्राम में आपको पता करना है, तो तीन सौ ग्राम में कितना हो जाएगा, आप इसे तीन से मल्टीप्लाई कर दो तो ये कितना आ जाएगा आपका, दो सौ चालीस ग्राम आ जाएगा। और H two S O four कितना आ जाएगा, H two S O four कितना आ जाएगा, ये तीन से मल्टीप्लाई करूंगा तो साठ ग्राम आ जाएगा। तो तीन सौ ग्राम oleum सैंपल में आपका एस ओ थ्री इतना है, H two S O four इतना है। अब बताओ टोटल एस ओ थ्री कितना हो गया, S O three total, S O three total कितना हो गया मेरा, यहां पर कितना था अस्सी ग्राम और यहां पर कितना है दो सौ चालीस ग्राम, तो टोटल कितना हो गया ये तीन सौ बीस ग्राम, तीन सौ बीस ग्राम। ऐसी आप H two S O four total निकाल लो जरा, H two S O four total कितना हो जाएगा, H two S O four total one twenty plus में सिक्सटी, ठीक है, वन ट्वेंटी प्लस में सिक्सटी, तो ये कितना आ जाएगा मेरा वन एटी आ जाएगा। कितना आ जाएगा, वन एटी आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका एस ओ थ्री का टोटल अमाउंट आ गया और H two S O four का टोटल अमाउंट ये आ गया आपका, ठीक है। पर हमने डाइल्यूशन से तो निकाला ही नहीं है ना भाई, डाइल्यूशन से तो निकाला ही नहीं, क्योंकि नाइन ग्राम ऑफ वाटर का जब डाइल्यूशन करोगे तो H two S O four कितना बनेगा, H two S O four कितना बनेगा, आधा बनेगा फोर्टी नाइन ग्राम, ठीक है ना, कितना बनेगा फोर्टी नाइन ग्राम।
चलो कोई नहीं, उस तरीके से भी कर सकते हैं हम, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये आ गया, इतना समझ में आ गया। एस ओ थ्री का टोटल अमाउंट कितना आ गया, इतना आ गया। H two S O four का टोटल अमाउंट कितना आ गया। तो आप क्या कर सकते हो, आप एस ओ थ्री का परसेंटेज है वो निकाल सकते हो। एस ओ थ्री का परसेंटेज निकाल लो, कितना हो जाएगा ये, तीन सौ बीस अपॉन में तीन सौ बीस प्लस में एक सौ अस्सी इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो यहाँ से इसका परसेंटेज निकल आएगा और ये कितना आएगा परसेंटेज, तीन सौ बीस डिवाइडेड बाय पाँच सौ इंटू हंड्रेड, तो दो जीरो दो जीरो काट दो। अब इसको क्या करते हैं, सॉल्व कर लेते हैं भाई जरा एक बार। तो बत्तीस को डिवाइड करना है पाँच से, तो ये कितना आ गया मेरा, सिक्स पॉइंट फोर आ गया। कितना आ गया, सिक्स पॉइंट फोर आ गया। बात समझ रहे हो? तो ये आ रहा आपका। अब इससे क्या करोगे आप, ये सिक्स पॉइंट फोर आ गया ना, अब इससे क्या करोगे, परसेंटेज आपका ये एस ओ थ्री का आ गया, ठीक है। अब इससे आपको क्या करना है, परसेंट, अब जो आपका रिजल्टिंग सॉल्यूशन मिला है, रिजल्टिंग सॉल्यूशन, उसका आपको परसेंटेज लेबलिंग बताना है। तो कोई दिक्कत नहीं है, कर लेते हैं। देखो इधर, जब अस्सी ग्राम अस्सी ग्राम आपका एस ओ थ्री होता है तो वाटर कितना होता है, अट्ठारह ग्राम होता है, सही है। जब सिक्स पॉइंट फोर ग्राम होगा तब बताओ कितना होगा, तो अठारह अपॉन में अस्सी into six point four gram, इसमें निकालो जरा एक बार, इसे कैलकुलेट करते हैं। तो अठारह into six point four divided by eighty, तो ये कितना आ गया मेरा, ये आ रहा है one point four four, sixty four आएगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये कितना आ गया, सिक्सटी फोर आ गया, समझ गए। तो सिक्सटी फोर के लिए निकालना है, सिक्सटी फोर के लिए सिक्सटी फोर, तो ये कितना आ जाएगा डिवाइड करने पे, आप देखो जरा, eighteen into sixty four divided by eighty, तो ये कितना आ गया मेरा, अब आ गया फोर्टीन पॉइंट फोर, ठीक है। अब इसमें हंड्रेड ऐड कर दो तो परसेंटेज लेबलिंग आ जाएगा फोर्टीन पॉइंट फोर, तो ये कितना आ गया मेरा one one four point four, तो ये आपकी परसेंटेज लेबलिंग हो गई है। तो कौन सा ऑप्शन सही है आपका, पहला ऑप्शन करेक्ट है, पहला ऑप्शन करेक्ट है। सबको समझ में आ गया, ठीक है। चलो आगे देखो, अगला क्वेश्चन देखो जरा। Nine gram of water is added into oleum sample labelled as one twelve percent H two S O four, ये आपका, ठीक है, एक सौ बारह percent of H two S O four आपको दे रहा है, ठीक है। तो hundred gram of oleum sample, hundred gram of oleum sample, इसमें आपका एस ओ थ्री कितना हो जाएगा, S O three is equal to eighty upon में एटीन और ये ट्वेल्व है, ठीक है। इसे सॉल्व करो जरा, तो एटी इंटू ट्वेल्व डिवाइडेड बाय अठारह, तो ये कितना आ गया मेरा fifty three point three gram आ गया, ठीक है। तो बाकी का कौन होगा आपका, सल्फ्यूरिक एसिड होगा, सल्फ्यूरिक एसिड आपका बाकी का प्रेजेंट होगा। तो हंड्रेड माइनस में फिफ्टी थ्री पॉइंट थ्री, तो ये फोर्टी सिक्स पॉइंट सेवन आ जाएगा, फोर्टी सिक्स पॉइंट सेवन ग्राम आ गया, ठीक है। अब इसमें हम क्या कर रहे हैं, नाइन ग्राम ऑफ वाटर का डाइल्यूशन कर रहे हैं, नाइन ग्राम ऑफ वाटर का डाइल्यूशन कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं, कर दो भाई। एस ओ थ्री प्लस में H two O gives to H two S O four, ये है। तो अस्सी ग्राम जब इसका रिएक्ट होगा तो वाटर का अट्ठारह ग्राम रिएक्ट होगा, तो नौ ग्राम के लिए चालीस ग्राम ही रिएक्ट होगा, है ना, नौ ग्राम के लिए चालीस ग्राम ही रिएक्ट होगा, जबकि एस ओ थ्री का उसमें कितना प्रेजेंट है, fifty three point three gram present है, तो इसमें से चालीस ग्राम रिएक्ट कर जाएगा तो बचेगा कितना, fifty three point three minus में चालीस है, तो कितना बच जाएगा ये थर्टीन पॉइंट थ्री ग्राम बच जाएगा। कितना बच जाएगा, थर्टीन पॉइंट थ्री ग्राम आपका बच जाएगा, समझ गए। अब आपको क्या करना है, then the amount of free S O three remaining in the solution है, आपको एस ओ थ्री का जो फ्री अमाउंट है वो बताना है, ठीक है। और ये वॉल्यूम में पूछ रहा है, वॉल्यूम में, ठीक है, वॉल्यूम में पूछ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो अस्सी ग्राम के लिए वॉल्यूम कितना होता है, twenty two point four litres होता है, तो एक के लिए निकाल लो तो ये कितना आ जाएगा अस्सी और थर्टीन पॉइंट थ्री, क्योंकि इस सैंपल के अंदर इतना ही ये बचा हुआ है थर्टीन पॉइंट थ्री, तो रिमेनिंग बताना है तो कर लेते हैं भाई, करो जरा मल्टीप्लाई इसे, into twenty two point four, ये आ गया डिवाइडेड बाय एट्टी, तो ये कितना आ गया मेरा three point seven two four litres आ गया, ठीक है। तो आपका रिमेनिंग कितना होगा three point seven two four, मतलब ये आपका सी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है, नोट कर लो। तो साथ ही क्वेश्चन थे ये, कोई दिक्कत नहीं है। आगे फिर करते हैं, अब इसके बाद करेंगे हम हार्डनेस ऑफ वाटर के ऊपर क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है ना, हार्डनेस ऑफ वाटर के ऊपर क्वेश्चंस करेंगे, तो वो नेक्स्ट क्लास में करते हैं। आज की क्लास में फिर हम यही कर रहे हैं, सिर्फ percentage labelling of oleum, percentage labelling of oleum के क्वेश्चंस ये हो गए हमारे कंप्लीट है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में हम क्या करने वाले हैं, हार्डनेस ऑफ वाटर के ऊपर क्वेश्चंस करेंगे, तो ये हमारा पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर हम स्टोकियोमेट्री स्टार्ट करेंगे, ठीक है, तो ये हमारी कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो आज की क्लास के लिए सिर्फ इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, गुड बाय।